हाँ, गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त आशीष और आप देख रहे हैं आशीष.in। चलिए देखते हैं NEXT WEEK मार्केट कहाँ से कहाँ तक मोमेंटम कर सकता है और क्या होगा हमारा अगला ट्रेडिंग प्लान। शुरुआत करते हैं Nifty से। तो जहाँ तक हमें दिखाई दे रहा है Nifty कुछ इस तरीके का प्राइस एक्शन पैटर्न बनाते हुए नीचे की तरफ आ रहा है। अगर हम इस ट्रेंड लाइन को, मतलब नीचे का जो ये ट्रेंड लाइन है इसको देखें तो लगभग अगर ये प्राइस एक्शन को देखें तो लगभग हमें जहाँ तक दिखाई दे रहा है यहाँ तक आके वापस घूम सकता है। यहाँ तक प्राइस एक्शन समझ में आ रहा है, लेकिन मार्केट का कभी भी कुछ भरोसा नहीं है, कहाँ बॉटम बनेगा ये मार्केट ही जानता है, कोई नहीं जान सकता। तो हम बात करते हैं पिछले हफ्ते का कहाँ से कहाँ तक रेजिस्टेंस और सपोर्ट बना है। मैं आपके लिए सब कुछ ड्रॉ करके रखा हूँ, एक मिनट में ड्राइंग्स मिटा देता हूँ। आज ऊपर का जो रेजिस्टेंस है Nifty का वो है 16,676। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ से गैप डाउन खुला था और next week last trading session जो शुक्रवार फ्राइडे को था वो एक डोजी कैंडल क्रिएट किया। मतलब मार्केट में कोई अभी इंडेसिसिव है, ट्रेंड तो ऐसे नेगेटिव है, डाउन ट्रेंड है, लेकिन मार्केट का जो डिसीजन है वो इंडेसिसिव है। बिल्कुल डोजी कैंडल बना है, ना ऊपर हाई हुआ है ना लो है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट डोजी कैंडल। अब आते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे। जहाँ तक रेजिस्टेंस है 16,776 से 76 ऊपर हमारा रेजिस्टेंस है। आप अगर देखते हैं यहाँ पे काफी बार ये ऊपर टेस्ट हो चुका है इन जगहों पे, यहाँ पे एक गैप डाउन भी हुआ है। और नीचे जो सपोर्ट एरिया है वो है 16,212, जहाँ से इससे पहली बार ये कंसोलिडेट किया था इस एरिया पे। 2 3 4, लगभग 4 से 4 बार ये टेस्ट हो चुका है। अभी सपोर्ट काफी हुई कि अगर टूटता है तो मोर फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम। 16,212 अगर टूटता है तो मोर फॉल एक्सेप्ट कर सकते हैं। और 16,676 अगर ऊपर की तरफ जाता है, ऊपर की तरफ अगर ये ट्रेंड, अगर ट्रेंड रिवर्सल होना होगा तो नीचे से कोई प्राइस एक्शन जैसे कि कुछ डब्लू पैटर्न या हायर हाई या हायर लोस बनाते हुए इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा, तब आपको एक ट्रेंड रिवर्सल का मतलब ट्रेंड अप ट्रेंड का एक सिग्नल मिल जाएगा। आते हैं BankNifty पे। BankNifty का चार्ट देखें तो Nifty से कम वीक है BankNifty. अगर आप प्राइस एक्शन वाइज देखें, इसमें भी लगभग कुछ इस तरह का एक ट्रेंड लाइन अगर देखते हैं, एक मिनट, इसमें भी डाउन, इसमें भी BankNifty भी एक डाउन ट्रेंड में है और सेम डोजी कैंडल फॉर्म किया है। BankNifty का जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है हमें 35,147, मतलब 35,147।
ये हमारा एक सपोर्ट एरिया है, ये काफ़ी बार ये भी टेस्ट हो चुका है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बहुत बार ये टेस्ट हुआ है। और रेजिस्टेंस भी है नीचे एक जोन में है रेजिस्टेंस, जहाँ पे गैप फिलिंग एरिया है। मैं अगर इसको जूम करता हूँ, ध्यान से देखेंगे, एक मिनट में ड्राइंग्स को मिटा देता हूँ। या तो लगभग 30 BankNifty का जो सपोर्ट एरिया बन के आ रहा है वो आ रहा है 34,100, मतलब था 34,125 से लेके 34,120 से लेके 33,971 तक, यहाँ तक हमारा एक सपोर्ट जोन क्रिएट हुआ है। ये अगर सपोर्ट एरिया ब्रेक, ये अगर सपोर्ट एरिया अगर ब्रेक करता है तो BankNifty में अभी सेम फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और ऊपर जो support area sorry resistance area है, एरिया को अगर ब्रेक करता है मतलब अप ट्रेंड में जाने के लिए BankNifty को भी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोजिंग देना होगा, इसके ऊपर क्लोजिंग देना होगा। कोई ग्रीन तो एक लगभग मान लीजिए हायर हाई हायर लो से डबल टॉप या डबल टॉप, कोई भी रिवर्सल पैटर्न फॉर्म करके ऊपर की तरफ जाता है, then you can go long, आप एक लॉन्ग ट्रेड में जा सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए अगर ये ब्रेक करता है तो BankNifty भी काफी फॉल हो सकता है, जहां तक प्राइस एक्शन पे दिखाई दे रहा है। आइए वाई डेटा देख लेते हैं एक बार। तो Nifty का वाई डेटा भी सेम ही वही बता रहा है। कॉल में बहुत ज्यादा वाई डेटा बिल्डअप हुआ है। कॉल 16,500 पे लगभग आपके 30 लाख के आसपास वाई डेटा है। एंड नीचे जो सपोर्ट है, सपोर्ट पुट पे 25 लाख के आसपास वाई डेटा है, जहाँ पे अभी स्ट्राइक खड़ा है। लेकिन जहाँ तक दिखाई दे रहा है कॉल में ज्यादा वाई डेटा बिल्डअप हुआ है, मतलब Nifty में Nifty ज्यादा बेरिश है। BankNifty का अगर देख लेते हैं वाई डेटा, जितना Nifty वीक है उससे ज्यादा कम BankNifty वीक है देखा जाए तो। BankNifty ज्यादा साइडवेज है फिलहाल के लिए। इसमें अगर सपोर्ट एरिया का अगर वाई डेटा देख के मैं सपोर्ट एरिया डिसाइड करता हूँ तो 34,000 के आसपास एक मेजर सपोर्ट है, इसमें लगभग 10 लाख के आसपास ओपन इंटरेस्ट बिल्ड हुआ है। एंड इससे पहले भी एक सपोर्ट एरिया है, यहाँ भी 10 ये है लगभग 34,500 के आसपास एक स्ट्राइक में 10 लाख के आसपास, इसमें 10 लाख के आसपास पुट हुआ है, काफी बिल्ड हुआ है। ऊपर अगर रेजिस्टेंस की बात करो तो 35,000 के आसपास हमारा पुट हुआ है, सॉरी कॉल हुआ है 11 लाख के आसपास बिल्डअप हुआ है। BankNifty भी बेरिश दिख रहा है लेकिन Nifty से कम। आइए FII activity देख लेते हैं। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करूँ तो 6 मई को लगभग 5,517 करोड़ का नेट सेलर रहा FII and DII जो है वो 30,014 करोड़ का नेट बायर रहा है। आपके लिए मैंने कुछ स्टॉक पिक किया है, वो चेक कर लेते हैं। तो पहला स्टॉक है हमारा अमर राजा बैटरी, सॉरी या अमर राजा बैटरी को देखो तो यहाँ पे अमर राजा बैटरी को अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे एक मिनट, एक डाउन ट्रेंड में है एंड ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न को ब्रेक करके नीचे जा रहा है। वॉल्यूम भी ठीक ठाक है, ट्रेंड भी डाउन है, तो आप फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं। ये मैं शॉर्ट ट्रेड पसंद करूंगा अभी के जो मार्केट है इसमें आप फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं या पुट बाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो अभी ट्रेंड है लगभग, सॉरी इसका जो अभी ट्रेंड है आप ध्यान से देखते हैं, अगर ध्यान से चार्ट को देखते हैं तो ये पूरा लोअर हाई लोअर लोस बनाते हुए नीचे की तरफ आ रहा है। यहाँ पे सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न को ब्रेक करते हुए नीचे जा रहा है। आप फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं बिंदास। और दूसरा है हमारा बोस, सॉरी स्पेलिंग मिस्टेक हो रहा है कहीं पे। बोस में भी देखते हैं तो ये भी एक lower highs lower lows form करते हुए नीचे की तरफ आ रहा है और इस एरिया पे इसने भी नीचे का ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके क्लोजिंग दे दिया है। आप इसमें भी फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं, एक शॉर्ट ट्रेड में जा सकते हैं। अगर Nifty बाई चांस कोई गुड न्यूज कुछ भी कारण की वजह से अगर Nifty ऊपर की तरफ जाता है या मार्केट का हमारा जो ब्रॉडर मार्केट है वो ऊपर की तरफ जाता है तो हम एक लॉन्ग ट्रेड में जाएंगे। उसके लिए मैं एक स्टॉक आपको दिखाता हूँ, वो स्टॉक है इंडिया कार्ड। ये लगभग आपने भले ही ये आप इस स्टॉक को एक बार ध्यान से देखेंगे तो इसने एक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास आके ऊपर रेजिस्टेंस को ब्रेक तो नहीं कर पाया अपने ऊपर के रेजिस्टेंस को, लेकिन इसके आसपास आके नीचे जा रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है। लेकिन बाय चांस अगर किसी कारणवश तो ब्रॉडर मार्केट अगर ऊपर की तरफ जाता है या अपना ट्रेंड चेंज करता है तो क्विक गेन इंडिया क्लॉथ में आप लॉन्ग के लिए जा सकते हैं अगर इसको ब्रेक कर देता है तो। सॉरी, हाँ एक मिनट, हाँ इस एरिया को अगर ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दे देता है और ब्रॉडर मार्केट भी दिखाता है कि हाँ Nifty या एनएससी या बीएससी ऊपर की तरफ जा रहा है, तो आप इसमें भी एक लॉन्ग ट्रेड में जा सकता है। अगर आपको हमारा वीडियो एनालिसिस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिए, हमें आपकी सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है।